नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 और 6 दिसंबर तुला राशि के महाराशिफल के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को ढेर सारी बधाइयाँ, ढेर सारी शुभकामनाएं, क्योंकि दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह दो दिनों का समय अवधि में आपके जीवन की बारी आ चुकी है, जब आपके कर्मों का हिसाब स्वयं शनिदेव करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, वो कहते हैं ना कि भगवान सभी के कर्मों को देखकर उनको फल देते हैं। जी हाँ दोस्तों, भगवान शनिदेव दंड अधिकारी सभी के कर्मों के हिसाब से उन्हें अनुसूचित परिणाम देते हैं। और दोस्तों, यह समय आपके जीवन काल में जितने भी समस्याएं हुई है, जितने भी परेशानी हुई है, जितने भी आपने पिछले समय में मेहनत किए हैं दोस्तों, उन सभी का हिसाब होने वाले हैं और उन्हीं सभी का अच्छे फल अब आप सभी को मिलने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आपके जीवन काल में तो बहुत सारे खुशियां आपको प्राप्त हुई है। भगवान शनिदेव ही हैं जो कि आपके जीवन काल को संभाल के रखे हुए हैं और आपको अपने जीवन काल में अच्छे इच्छा शक्ति भी देते हैं, जिन्हें दोस्तों करके आप अपने जीवन काल में ऊंचाइयों को छू रहे हैं। दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि कर्म कभी किसी का पीछा नहीं छोड़ते। यह बात तो आप खुद ही जानते होंगे कि पिछले समय में कुछ व्यक्ति आपके जीवन काल में किस प्रकार गड्ढे खोद रहे थे और आज वह किस जगह हैं और आप किस जगह हैं। तो दोस्तों, इसी प्रकार आपका भी धैर्य का बांध भर चुका है और अब आपके जीवन काल में खुशियों की सागर भरने वाली है। जी हाँ दोस्तों, भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आने वाले समय में, आने वाले दो दिनों के समय अवधि में जीवन की सबसे बड़ी खुशखबरी मिलेगी। जीवन काल की सबसे बड़ी कामयाबी आपको मिलने वाली है, जिन्हें लोग देखते रह जाएंगे। और दोस्तों, आपकी तरक्की को देखकर जो सबसे ज़्यादा जलते थे उनके शरीर से पसीना नहीं बंद होंगे। जी हाँ दोस्तों, वह आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि इतने कम समय में इतनी बड़ी कामयाबी कहाँ से प्राप्त कर ली, क्या तकरीब अपनाई है। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आप सभी को बता दें कि यह समय आपको बहुत सी बातों को लेकर ध्यान में रखना होगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आप ना चाहते हुए भी ऐसा कार्य कर देते हैं, इस लोगों के बातों में आ जाते हैं, वह दुश्मन आपको बरगला देते हैं, जिनसे आपको भारी नुकसान भी हो जाते हैं। तो दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आप अपने सच्चे स्वभाव को छोड़ना होगा, अपने भोलेपन को अब त्यागना पड़ेगा। जीवन काल में अब आपको भी संभलना होगा। इन लोगों से छुटकारा पाने के लिए आपको आने वाले समय में इन सभी से ऊंचा छलांग लगाना होगा। जी हाँ दोस्तों, और भगवान शनिदेव जो आपके कर्मों के हिसाब करने वाले हैं, तो दोस्तों ऐसे में यह समय आप कुछ बातों को लेकर जरूर ही सावधान रहें। यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वाला कदम होगा।
तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों यह वीडियो पूरी तरह ग्रह गोचर पर निर्मित आप सभी के जीवन काल को बिल्कुल ही संवार देगा। जी हाँ दोस्तों, उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव लिखेंगे दोस्तों शनिदेव का सीधा आशीर्वाद पाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से, एक अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी। दोस्तों भगवान श्री कृष्ण हमेशा यह बात कहते हैं कि इस जीवन में कई घाव आपको मिलेंगे, हमें घाव से ज़्यादा उनके पीठ पीछे पाठ को याद रखना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आपके भी जीवन काल में ऐसे घाव देने वाले लोग हैं, ऐसे घाव देने वाले शत्रु हैं। तो दोस्तों आपको घाव पर नहीं, जो शत्रु है उन पर ध्यान रखना है कि दोस्तों कौन आपके पीठ पीछे वार कर रहे हैं। तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण का यह ज्ञान आपको कैसा लगा तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आज दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि भगवान शनिदेव आपके कर्मों के हिसाब कर रहे हैं। तो दोस्तों आने वाले यह समय अवधि में आपको कौन-कौन सी बड़ी कामयाबी मिलने वाले हैं, क्या-क्या खुशखबरी आपको भगवान शनिदेव देने वाले हैं, बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों यह समय भाग्य का सितारा आपके लिए बहुत ही प्रबल है। प्रत्येक कार्य की सलीके व व्यवस्थित रूप से करने से जल्द ही लाभ आप हासिल कर लेंगे। दोस्तों जिस कार्य के प्रति बहुत अधिक प्रयास कर रहे थे उससे संबंधित सफलता मिलने की उचित संभावना है। कुछ समय घर के बुजुर्गों और वाले सदस्यों के साथ भी जरूर व्यतीत करें। उनका मार्गदर्शन आपको जीवन के कुछ सकारात्मक पहलुओं से अवगत कराएगा। दोस्तों दिन की शुरुआत बहुत ही सुकूनदायक रहेगी। अपनी क्षमताओं का भरपूर सदुपयोग करें। सामाजिक संबंधों का दायरा भी विस्तृत होगा। जरूरतमंद व्यक्ति लोगों की मदद करने से आत्मिक सुकून मिलेगा और तनाव मुक्त होकर आप अपने कार्यों पर ध्यान दे पाएंगे। पिछले कुछ समय से आप जिस लक्ष्य के प्रति प्रयासरत थे वह हासिल हो जाएगा। नवीन कार्यों संबंधी योजना बनेगी और ये योजनाएं जल्द ही क्रियान्वित भी होगी। विदेश जाने के लिए प्रयासरत लोगों को कोई खुशखबरी मिलेगी। दोस्तों अनुभवी लोगों का मार्गदर्शन और सलाह आपके लिए महत्वपूर्ण रास्ते खोलेगी। उसके साथ लाभदायक बिंदुओं पर विचार विमर्श भी होगा। सामाजिक गतिविधियों में सहयोग करना आपका मान सम्मान बढ़ाएगा। कुछ समय खुद के लिए भी जरूर निकालें, इससे आपको बहुत ही शांति मिलेगी। दोस्तों जीवन को सकारात्मक नजरिए से समझने की कोशिश करें। परिवारजनों के साथ चल रही गलतफहमियां का निवारण होगा। किसी धार्मिक स्थल पर कुछ समय व्यतीत करने से आपको शांति और मानसिक सुख देगा। साथ ही साथ मनचाहा काम पूरा होने से सुकून भी रहेगा, आत्मविश्वास बढ़ेगा। घर में निकट संबंधियों के आगमन होगा तथा आपसी विचारों का आदान प्रदान घर के वातावरण को सुखनामा बनाकर रखेगा। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी।
दूसरों से उम्मीद रखना व्यर्थ है। बेहतर होगा कि अपनी कार्य क्षमता पर ही विश्वास रखें। रिश्तेदारी संबंधी मामलों में ज़्यादा हस्तक्षेप करने की वजह से माहौल थोड़ा अस्त व्यस्त हो सकता है। साथ ही अपने व्यक्तिगत जीवन पर भी किसी हस्तक्षेप न होने दें। कभी-कभी स्वभाव में वहम और गुस्से की स्थिति रह सकती है, जिसकी वजह से परिवार लोग भी परेशान रहेंगे। इन कमियों में सुधार लाएं। आय के साथ-साथ खर्चे भी बढ़ेंगे, इसलिए बजट का भी ध्यान जरूर रखें। कहीं भी निवेश करने से पहले उचित जानकारी अवश्य लें। तो ध्यान रखें कि अपने व्यक्तिगत कार्य प्रणाली को किसी के समक्ष भी शेयर न करें तथा सीक्रेट ही रखें। कोई आपकी गतिविधियों का नाजायज फायदा उठाकर आपको नुकसान भी पहुंचा सकता है। विद्यार्थियों को अभी परीक्षा संबंधी तैयारी करने में और अधिक मेहनत की जरूरत है। साथ साथ ज़्यादा सोचने विचारने में समय नष्ट न करें तथा अपनी योजना को तुरंत क्रियान्वित करें। किसी नज़दीकी या मित्र की सलाह सहायता से आपका कोई विशेष प्रयोजन पूरा हो सकता है। और व्यवसाय संबंधित सभी निर्णय खुद ही लें। आर्थिक मामलों में आपका निवेश करना भविष्य में फायदेमंद साबित होगा। व्यावसायिक गतिविधियों में कुछ बदलाव होंगे। अब अपने व्यवहार कुशलता द्वारा नकारात्मक परिस्थितियों को काबू में कर लेंगे। अपनी योजनाओं और काम करने की तरीकों को जाहिर न करें। ऑफिस में किसी तरह की राजनीति हो सकती है। चापलूस लोगों के प्रभाव में ना आए। दोस्तों, बिजनेस में विस्तार संबंधी योजनाओं पर विचार होगा। वर्तमान व्यावसायिक गतिविधियां पहले की तरह चलती रहेगी। वहीं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। दोस्तों, पति पत्नी के संबंधों में मधुरता रहेगी तथा प्रेम संबंधों में भी नजदीकियां आएगी। पति पत्नी के प्रयासों से प्रयास में सुखद वातावरण बना रहेगा। प्रेम संबंधों में भी प्रगाढ़ता आएगी। वहीं आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो मौसम की वजह से एलर्जी और इन्फेक्शन की समस्या रह सकती है। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही बिल्कुल ना करें। स्वास्थ्य पर मौसम का प्रभाव रहेगा। त्वचा संबंधी एलर्जी रह सकती है। वहीं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, यह जो उपाय आपको हम बताने वाले हैं, दोस्तों यह उपाय को एक बार कर लेंगे तो दोस्तों आपके जीवन से जुड़ी कोई भी परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, शनिवार के दिन कंडे या अंगारे पर रखकर लोबान जलाएं और पूरे घर में घुमा दें। शनिवार के दिन भगवान हनुमान जी का पूजा करने का भी विधान है। माना जाता है कि शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा करने से शनिदेव भी प्रसन्न हो जाते हैं और भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। इनके साथ साथ दोस्तों, शनिवार के दिन घर में बनी हुई पहली रोटी काले कुत्ते को खिला दें। इससे दोस्तों आपकी सभी परेशानी खत्म होगी। दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग क्रीम है और भाग्यशाली अंक चार है। दोस्तों, भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।